नमस्कार, हेलो फ्रेंड्स, Green Balcony में आप सबका स्वागत है। इजी flowering plant सीजन चल रहा है। आज मैं आप लोगों को चार नंबर पौधा दिखाऊंगी, जो पौधा अप्रैल से लेके November तक फूल देता है। ये जो पौधा अभी देख रहे हैं इसका नाम है फर्स्ट लव। ये भी देखिए कितना सुंदर फूल आज दिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये चांदनी का पौधा है। चांदनी का तीन वैरायटी है मेरे पास। ये वाला सिंगल वाला वैरायटी है। तीनों पौधा पर ही फूल आया है। मैं तीनों पौधा ही आप लोगों को दिखाऊंगी। तो ये वाला जो पौधा है ये तो बहुत इजी पौधा है। ये हर जगह आपको देखने को मिलेगा। अगर जमीन में लगाया हुआ रहता है तो ये पौधा पूरा फूल से भरा रहता है, लेकिन गमला में भी ये पौधा पर फूल आता है, अच्छा से ही आता है। वही आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। तो देखिए मेरा पौधा गमला पर लगाया हुआ है, छत पर रखा हुआ है और कितना अच्छा से फ्लावरिंग हो रहा है। सबके पास जमीन में लगाने के लिए जगह नहीं रहता है। गार्डनिंग करना है तो गमला पर ही पौधा को लगाना है। वो लोगों को मैं आज बताऊंगी ये इजी प्लांट को कैसे लगाना है, कैसे इस पर फूल पाना है। तो ये पौधा बहुत इजी रहता है। इसको फ्लावरिंग अगर चाहिए तो ये पौधा को फुल सनलाइट में रखना होगा और महीना में दो बार खाना देना होगा और अच्छा से पानी देना होगा। गमला का मिट्टी में भी पानी देना होगा, पौधा पर भी पानी डालना होगा, पौधा को अच्छा से नहलाना होगा, तभी आप फूल पा सकते हैं। बहुत इजी प्लांट है। एक बार फ्लावरिंग करना स्टार्ट होता है तो बंद नहीं होता है। देखिए मेरा पौधा कितना सुंदर लग रहा है, पेड़ जैसा देखने को लगता है ये सब पौधा। अब बताते हैं जब पौधा आप लगाएंगे तब इसका मिट्टी कैसे रेडी करेंगे। मिट्टी आपको रेडी करना है अच्छा वाला मिट्टी, जो मिट्टी में कंपोज अच्छा से रहे। 50% नॉर्मल मिट्टी के साथ 50% आप कंपोस्ट डालिए, तभी ये पौधा अच्छा से फ्लावरिंग करता।
और उसके साथ में थोड़ा सा नीम खली डाल दीजिएगा कि पौधा हेल्दी रहे।
जैसे देखिए ये वाला एक वैरायटी है और ये वाला और एक वैरायटी है। ये राज चांदनी का वैरायटी है। ये बड़ा वाला फूल आता है, ये भी बहुत सुंदर देखने को लगता है। ये पौधा पर कलियां बनने से फूल खिलने में थोड़ा सा टाइम लगता है।
देखिए, ये भी पूरा कलिया से भरा हुआ है। ये पौधा सेंटेड वाला होता है। ये भी खुशबू से भरा के रखता है, देखने में भी सुंदर लगता है। ये एक जगह रहने से पूरा पेड़ जैसा हो जाता है, जैसे अम्ब्रेला होता है ना, वैसे हो जाता है। तो ये पौधा देखने में भी बहुत सुंदर लगता है, छत का रौनक ला देता है। और फूल तो है ये, इस पर अच्छा से फूल आता है, बस फर्टिलाइजर इसको देना है। आपको पंद्रह दिन में फर्टिलाइजर देना है। ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर ही मैं डालती हूँ। ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर में कंपोस्ट, सरसों खली, नीम खली, बोन डस्ट, केले के छिलके, ये सब भी डालती हूँ। साथ साथ में लिक्विड फर्टिलाइजर भी डालती हूँ। चांदनी का ये छोटा वाला वैरायटी है, डबल पेटल का छोटा वाला वैरायटी, लेकिन फूल ज्यादा आता है ये सिंगल पेटल वाला वैरायटी में। इस पर फूल का क्वांटिटी ज्यादा आता है। राज चांदनी में भी फूल आता है, लेकिन फूल खिलने में टाइम लगता है, और ये वाला पौधा पर फूल खिलने में टाइम नहीं लगता है। जब भी कलिया बनता है तब भी फूल खिल जाता है। ये पौधा डेली फूल से भरा रहता है, एक दिन ही ये फूल का लाइफ रहता है। राज चांदनी फूल खिलने में जैसे टाइम लगाता है वैसे फूल भी दो तीन दिन रहता है, लेकिन ये वाला फूल डेली खिलता है, डेली खत्म हो जाता है। तो ये वाला मेरे को ज्यादा अच्छा लगता है क्योंकि फूल का कमी को ये दूर कर देता है। तो फ्रेंड्स, ये वाला पौधा आप लोग ले आइए, अच्छा से मिट्टी बना के धूप पर इसको रख दीजिए, तो आपका गार्डन का फूल का कमी को ये मिटा देगा। बहुत अच्छा flowering plant है। तो फ्रेंड्स, मेरा वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए। मैं कोशिश करती हूँ आप लोग उनको इजी वाला पौधा दिखा के अच्छा से इजी तरीका से गार्डनिंग करने के लिए सलाह दे सकूँ। तो फ्रेंड्स, आज तक के लिए इतना ही। अगर मेरा वीडियो आप लोग उनको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक देते जाइए, और मेरा चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं एक नया वीडियो पर, तब तक के लिए बाय बाय।